नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Railway Apprentice 2023 के अंतर्गत आप सभी को पता है कि SECR south east central railway का आपका नोटिफिकेशन आया था raipur डिवीजन का, जिसमें आपका 1033 पोस्ट पे ऑल ओवर इंडिया के लगभग यहाँ पे 50,000 से 55,000 छात्रों ने यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन किया। और फाइनली आज से कुछ दिन पहले इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit List आ गया है, जिसमें यहाँ मेन लिस्ट और यहाँ पे स्टैंड बाय लिस्ट जारी किया गया है। ठीक है, तो उसमें बहुत सारे यहाँ पे छात्र को प्रॉब्लम देखने को मिल रहा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कौन-कौन से लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जा सकते हैं और कौन-कौन से लोग डीवी में नहीं जा सकते हैं, वो सारा कुछ हम आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और आपका अब एक और डाउट आ रहा था कि क्या एक और Merit List आएगा। हम देखिए यहाँ पे सेकंड Merit List का बात नहीं कर रहे हैं। सेकंड Merit List तब आएगा जब सभी जितने भी फर्स्ट राउंड में जो सेलेक्ट किए गए वो सारा का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद सेकंड Merit List का अपडेट आएगा। वो हम पार्टिकुलर आपको दूसरे वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। पर उससे पहले आपका एक एडिशनल लिस्ट और आ सकता है, ठीक है, एक और एडिशनल लिस्ट आ सकता है। उसमें किन किन छात्रों को सिलेक्शन किया जाएगा, कौन कौन से ट्रेड वालों को मौका दिया जाएगा, उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, उसके बारे में भी हम जानने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि Railway Apprentice का ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। जो भी निरंतर अपडेट आएंगे आपको वहां पर देखने को मिलते रहते हैं। ठीक है, आप सीधे चलते हैं इसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के Merit List पे। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, हम फाइनली आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के ऑफिशियल Merit List पे आ गए हैं। जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और नहीं तो आप सीधा गूगल पे सर्च कर सकते हैं जाके Profit study dot in, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है कि Profit study का ऑफिशियल वेबसाइट भी यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। जो भी यहाँ पे Railway Apprentice या फिर ITI Pass या फिर जो भी गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आएगा वो आपको आप Profit study के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देखने को मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जाकर ऑफिशियल वेबसाइट पर जो भी आगामी अभी भर्ती चल रहा है, जैसे साउथ वेस्टर्न रेलवे का, वेस्टर्न रेलवे का, north north Eastern railway Gorakhpur का, सभी का फॉर्म भी अप्लाई का वहां पे लिंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं। तो ये आपका नोटिफिकेशन आपका 23-24 का है। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे आपका दो गुना कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है। लगभग यहाँ पे बात करेंगे तो 2000 से ज्यादा यहाँ पे छात्रों को शॉर्टलिस्टेड किया गया है डीवी के लिए। तो देखिए सबसे पहला डाउट जो आपका है कि कौन-कौन से कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना है, क्या वेटिंग वाले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे या फिर नहीं जाएंगे। तो देखिए सभी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना है, चाहे वो आपका मेन लिस्ट के कैंडिडेट हो या फिर आपका स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट हो या फिर आप बोल लीजिए कि वेटिंग वाले कैंडिडेट हो, सभी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना है। और किस डेट में जाना है उसके रिगार्डिंग हमने आपको पहले इन्फॉर्म कर दिया, फिर भी हम आपको वीडियो के आगे बता देंगे। अब यहाँ पे कुछ कैंडिडेट का ये डाउट आ रहा था कि ईडब्ल्यूएस वाले को कब जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, ठीक है, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि जिसका मेल आ गया है उसका क्या सीन है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा यहाँ पे चेंजमेंट भी कुछ किया गया है, जो जानकारी यहाँ पे निकलकर सामने आई है उसके बारे में बताएंगे। तो देखिए ईडब्ल्यूएस के बारे में बता दें तो चलिए आपको सीधा डेट यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर डेट का बात करते हैं, डीवी का डेट देख लीजिए एक बार, फीटर से, ठीक है, फीटर में जितने भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं डीआरएम ऑफिस raipur का, वो आपका इकतीस और एक तारीख को जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपका डब्ल्यूआरएस में जितने कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं फीटर ट्रेड से, वो आपका दो और तीन तारीख को डीवी उनका होगा। चार तारीख को होगा टर्नर ट्रेड का। तो टर्नर ट्रेड में जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो आपका डीआरएम ऑफिस के हो गए या फिर आपका डब्ल्यूआरएस के हो गए, सभी को जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं सात और आठ को आपका होगा वेल्डर का, सिर्फ आपका डीआरएम ऑफिस वाले जितने हैं उन सभी वो वही कैंडिडेट जाएंगे। उसके बाद WRS Raipur welder trade का आठ और दस तारीख को, सॉरी नौ और दस तारीख को रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो ग्यारह तारीख को रखा गया है स्टेनोग्राफर हिंदी इंग्लिश का, हेल्थ एंड स्टेशनरी इंस्पेक्टर का, और यहाँ पे computer operating and programming assistant जिसे कोपा भी कहा जाता है उसका रखा गया है, और इसके साथ साथ आपका मैकेनिक डीजल रखा गया है। तो आप, आप सभी के मन में सवाल हो सकता है कि जो यहाँ पे ट्रेड मेंशन किया गया वो डीआरएम ऑफिस का है या फिर वैगन रिपेयर शॉप का है, तो ये दोनों का डेट मेंशन है। देखिए ग्यारह तारीख को जो आपका डेट मेंशन किया गया है वो दोनों डीआरएम ऑफिस का किया गया है, ठीक है, चाहे आप डीआरएम ऑफिस raipur का बात कर लीजिए या डब्ल्यू डब्ल्यूआरएस का बात कर लीजिए, तो दोनों का यहाँ पे डेट मेंशन किया गया है। जो भी कैंडिडेट होंगे ग्यारह तारीख को चले जाएंगे, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका एक ही जगह कंडक्ट होगा, ठीक है ना, कोई अलग अलग जगह नहीं है। उसके बाद यहाँ पे सोलह और सत्रह को बात करें तो इलेक्ट्रीशियन का, इलेक्ट्रीशियन में चाहे आप डीआरएम ऑफिस से फॉर्म अप्लाई किए हैं या फिर डब्ल्यूआरएस से फॉर्म अप्लाई किए, जिसमें भी आपका सिलेक्शन हुआ है आपको चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अठारह तारीख को, तो अठारह तारीख में mechanical refrigerator and air conditioner, auto mechanic, auto electrical and electronics और मैकेनिक्स को आपको चले जाना है अठारह तारीख को। और देखिए यहाँ पे इक्कीस तारीख का जो डेट है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। इक्कीस तारीख में आपको ईडब्ल्यूएस और एक्स सर्विसमैन के जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो आपका डीआरएम ऑफिस raipur के हो या फिर आपका वैगन रिपेयर शॉप के हो, दोनों कैंडिडेट को आपको चले जाना है इक्कीस आठ दो हजार बाईस को, ईडब्ल्यूएस और एक्स सर्विसमैन का। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट के बारे में हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। अब यहां पे ध्यान से सुनिए, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं, ठीक है, जिनका यहाँ पे Merit List में, Merit List में नाम नहीं है, पर उनको यहाँ पे मेल आया है, तो वैसे कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नहीं जाना है, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वही कैंडिडेट जा सकते हैं जिसका Merit List में नाम है। अगर आपका Merit List में नाम है और आपको मेल नहीं आया है, कोई बात नहीं, फिर भी आप यहाँ पे सेलेक्टेड हो डीवी के लिए। पर वैसे कैंडिडेट जिसका मेल आया है पर Merit List में नाम नहीं है, वो कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट नहीं है। इस बात का ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं कि आपका मेल आ गया है और यहाँ पे आपका Merit List में नाम नहीं है तो आप डीवी के लिए चले जाइएगा, ऐसा आपको वहां पे एंट्री नहीं दिया जाएगा, ठीक है ना। एक बार फिर से सुन लीजिए कि जिसका Merit List में नाम है सिर्फ वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए raipur में सेलेक्ट है। जिसका Merit List में नाम नहीं है, मेल अगर किसी कारणवश आ गया है तो आपको डीवी में नहीं जाना है, आप यहां पे सेलेक्ट नहीं हुए हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि आपके द्वारा एक और क्वेश्चन यहाँ पे किया जा रहा कि क्या एक और Merit List आ सकता है। जैसे बहुत सारे छात्र यहाँ पे ऑब्जेक्शन के लिए जा रहे हैं, ठीक है। अब ऑब्जेक्शन के लिए जो जो जा रहे हैं उसका देखिए क्या सिस्टम हो सकता है कि जो ऑब्जेक्शन के लिए कैंडिडेट जा रहे हैं, अगर उनका डेटा यहाँ पे पूरा फुलफिल अच्छा पाया गया, सारा यहाँ पे नॉर्म्स जो है क्राइटेरिया है वो सारा कुछ सही रहा, ठीक है, सर्टेन क्राइटेरिया, क्राइटेरिया जो है उसमें अगर वो फुलफिल बैठ गए, अगर वो कट, कला, कट, कट ऑफ जो है उसको क्वालिफाई कर गए, तो उसका या तो दो सिस्टम से उनको डीवी के लिए इंफॉर्मेशन आएगा। पहला, या तो उनको मेल भी भेजा जा, भेजा, भेजा जा सकता है, या फिर आपका एक एडिशनल Merit List भी जारी किया जा सकता है। और इस एडिशनल Merit List का सेकंड डीवी से कोई मतलब नहीं होगा, सेकंड डीवी अलग ही फैक्ट है, ठीक है, सेकंड डीवी अलग ही उधर का प्रोसेस है, उसको आपको नहीं देखना है, वो तो बात की बात है, जब आपका फर्स्ट डीवी कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपका सेकंड डीवी के बारे में सोचा जाएगा। पर उससे पहले आपका एक एडिशनल लिस्ट और यहाँ पे जारी हो सकता है जितने कैंडिडेट ऑब्जेक्शन के लिए जा रहे हैं उनके लिए, या फिर उनको मेल के माध्यम से भी बुलाया जा सकता है। तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम जो भी आपका डाउट बन रहा था वो हम डाउट आज की इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किए। फिर से बता देते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उन्हीं कैंडिडेट को जाना है जिनका Merit List में नाम है, जिनका Merit List में नाम नहीं है उनको डीवी में नहीं जाना है। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनका Merit List में नाम है पर उनको मेल नहीं आया है, फिर भी उनको डीवी के लिए जाना है। पर ऐसे कुछ कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे Merit List में नाम नहीं है पर किसी कारणवश मेल आ गया है, तो वो खुद को ये मत समझिएगा कि हम डीवी में सेलेक्ट हुए हैं, उनको यहाँ पे डीवी के लिए नहीं जाना है। जाइएगा तो आपको वापस खाली हाथ ही आना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो जानकारी था आज की इस वीडियो में हम लोगों ने देखा। अगर अभी तक आप ये Merit List को डाउनलोड नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा, वहां पे आपको लिंक मिलेगा, आराम से आप जाके Merit List को डाउनलोड करके देख सकते हैं। बाकी आप जरूर से जरूर Profit study के जो ऑफिशियल यहाँ पे वेबसाइट लॉन्च किया गया है जरूर से जरूर वहां पे विजिट करिएगा, ताकि जो भी Railway Apprentice या फिर आगामी जो भी भर्ती आती है सरकारी भर्ती, हर तरह का अपडेट आपको हमारा ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहां पे आपको दिया जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी अगर इसके रिलेटेड आपके मन में अगर कोई सवाल होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसके रिगार्डिंग हम बहुत जल्द आपको वीडियो लेके आएंगे। चलिए चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, ताकि ऐसे लेटेस्ट अपडेट आप सभी को मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।